तो आज हमारे किचन में बनने वाला है एक बहुत ही ख़ास सब्ज़ी और बहुत ही सिंपल भी। आप इसे ख़ास इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि ये हमारे यूपी, बिहार, बनारस में बहुत फेमस है। ये आपको होटलों में, ढाबों में और हर जगह भंडारे में, यहाँ तक कि घर में भी अक्सर बनते मिल जाएँगे। और सिंपल इसलिए क्योंकि इसे बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है, ये बहुत टेस्टी लगती है। और इसे बनाने का तरीका हम इसलिए कहेंगे सिंपल है क्योंकि आज हम इसे बनाने वाले हैं एकदम पारंपरिक तरीके से, एकदम ऑथेंटिक तरीके से। तो इसमें कोई भी ट्विस्ट हम नहीं देने वाले हैं, जैसे पहले बनती थी ये रेसिपी वैसे ही हम बना रहे हैं। तो इसे बनाने के लिए हम लिए हैं एक कोहड़ा। हमारे यहाँ इसे कोहड़ा कहा जाता है, कद्दू कहा जाता है, pumpkin कह लीजिए। बहुत जगह इसे सीताफल बोलते हैं, काशीफल भी बोलते हैं। और आपके यहाँ इस सब्जी को क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस सब्जी को हम बनाने वाले हैं छिलके के साथ, क्योंकि आप देख सकते हैं एकदम ये नाजुक है। इसके छिलके भी बहुत नाजुक हैं, बहुत आसानी से गल जाएँगे। तो इसे हम छिलके समेत बनाएँगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कीजिएगा ताकि मुझे भी अच्छा लगे। वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो हाय एवरीवन, मैं श्रद्धा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Shradha Home Life में। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं कोहड़ा की सब्जी। जी हाँ, हमारे यहाँ इसे कोहड़ा बोलते हैं। तो देखिए इस कोहड़े को अच्छी तरह से हम धो लिए हैं। धोकर इसे अच्छी तरह से पहले हम बारीक कट कर लेंगे और इसे हम छिलके के साथ बनाएँगे क्योंकि इसका छिलका बहुत नाजुक है, बहुत आसानी से गल जाएगा। तो इसे हम छीलेंगे नहीं और इसके बीच में जो गूदा होता है वो भी हम रहने देंगे क्योंकि इसके बीज भी नहीं है जो कि खाने में हार्ड लगते हैं, फ़िलहाल वो इसमें नहीं है। तो पूरा का पूरा कद्दू हम यूज कर लेंगे सब्जी बनाने में। तो ये देखिए इसे अच्छी तरह से बारीक काट लिए हैं, तो इसे अब हम धो ले रहे हैं। और जब भी आप इस कोहड़े की सब्जी बनाएं ना तो एकदम नाजुक वाला जो होता है इसका फल वो देख कर ले, उसकी सब्जी बहुत ही अच्छा बनता है और खाने में भी बहुत बढ़िया लगता है और जल्दी गल भी जाता है। तो ये देखिए धो लिए हैं इसे, अब हम चलते हैं बनाने। तो इसे बनाने के लिए हम कढ़ाई को करेंगे गरम और इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल में इस सब्जी का स्वाद दोगुना बढ़ जाता है। तो इसमें हम दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और इसमें हम डालेंगे, जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो हम एक तेज पत्ता डालेंगे। इसे दो टुकड़े में कर लिए हैं। और जब तेज पत्ता लाल हो जाए तो इसमें आधा चम्मच हम डालेंगे जीरा। बहुत लोग इसे पचफोरन से भी छौंक देते हैं, लेकिन हम इसे केवल जीरा से छौंकेंगे। और इसमें हम डालेंगे दो लाल मिर्च टुकड़े करके डालेंगे और जब जीरा और मिर्च अच्छी तरह से चटक जाए तो इस कोहड़े को हम इसमें डाल देंगे, कटे हुए कोहड़े को, और इसे तुरंत ढक देंगे। इसे चलाएँगे नहीं क्योंकि इसमें जो फ़ोरन का जो स्मेल है, खुशबू है ना, वो निकल जाएगा। इसीलिए इसे तुरंत आप ढक दीजिए ताकि उसका जो सुगंध है इस सब्ज़ी के अंदर अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। और ढकने के दो तीन मिनट बाद फिर हम इसे ढक्कन हटाएँगे और इसे अच्छी तरह से चला लेंगे और फिर इसे ढक देंगे ताकि ये बढ़िया से गल जाए। और ये लगभग थोड़ा सा पक चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। मसाले इसमें ज़्यादा पड़ते नहीं हैं। ये बहुत ही सिंपल सब्ज़ी है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनकर तैयार होती है। तो इसमें मसाले में हम डालेंगे आधा चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हम लाल तीखी वाली मिर्च पाउडर। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डालेंगे। आप तीखा और नमक अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के लगभग चीनी। अगर आप चाहें तो चीनी को स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे चार छोटी छोटी गुड़ की भेली। गुड़ के साथ जब आप इस रेसिपी को बनाएँगे ना तो बहुत ही ज़बरदस्त बनती है और इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आता है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसे अब हम अच्छी तरह से चला लेंगे और इसे अब हम ढक देंगे। इसमें पानी हम बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि जब ये धीरे धीरे गुड़ जो है मेल्ट होगा तो उसी में ये बहुत बढ़िया गल जाएगी। और अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब गरम मसाला। गरम मसाला ज़रूरी नहीं है, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो आप ना भी डालें, वैसे भी सब्ज़ी बहुत बढ़िया लगती है। और अब इसे हम ढक देंगे, तीन से चार मिनट के लिए इसे पकने देंगे और इसे देखते हैं ढक्कन हटा के। ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया है और देखने में ये कितना टेस्टी लग रहा है। अभी भी ये सब्ज़ी थोड़ी पकनी बाकी है क्योंकि अभी ये आधी ही गली है, तो इसे थोड़ा हम और पकाएँगे। तो इसे चलिए ढक लेते हैं कुछ देर के लिए और और पाँच दस मिनट के लिए इसे हम थोड़ा और पका लेते हैं। एकदम हल्की आंच पर इसे हम पकाएँगे तो ये बहुत बढ़िया पककर तैयार हो जाती है। तो ये देखिए ये सब्ज़ी बिल्कुल बढ़िया तरीके से पक चुकी है। अगर आप चाहें तो इसे अच्छी तरह से मैश करके मिक्स भी कर सकते हैं, नहीं तो इसे पूरी इसी तरीके से खड़े खड़े भी रख सकते हैं क्योंकि कद्दू बिल्कुल बढ़िया तरीके से गल गई है। तो इसे अच्छी तरह से चला लीजिए और इसका कलर देखिए कितना बढ़िया बना है। एकदम सिंपल तरीके से कम मसालों में झटपट बनकर तैयार हो जाती है ये सब्ज़ी। और ये सब्ज़ी बिल्कुल बढ़िया तरीके से पक चुकी है। तो अब हम गैस को करेंगे बंद।
तो चलिए अब इसे हम सर्व करके आपको दिखा देते हैं। ये देखिए सब्ज़ी कितना अच्छा बना है। और ये बच्चे बड़ों सभी को पसंद आने वाला है क्योंकि ये खट्टा, मीठा, तीखा, नमकीन हर तरह से चटपटी बनती है। और मज़े की बात तो ये है कि इसमें ना लहसुन पड़ता है, ना प्याज पड़ता है, ना टमाटर पड़ता है, फिर भी ये सब्ज़ी बहुत मज़ेदार लगती है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप। तो इस तरीके से आप कद्दू की सब्ज़ी को बनाइए और इसे पूड़ी और पराठे के साथ खाइए, बहुत ही बढ़िया लगती है। ये कद्दू की सब्ज़ी हर कोई खाना नहीं चाहता, मगर हाँ इसे इस तरीके से अगर बनाएँगे ना तो एक बार अगर कोई खा ले तो उसे बार बार खाने का मन करेगा। बहुत बनती है टेस्टी ये सब्ज़ी। तो इसे पूड़ी के साथ हम सर्व कर ले रहे हैं। गर्मा गर्म पूड़ी और कोहड़े की सब्ज़ी, सलाद और इसके साथ हम डाल रहे हैं ये बिना छिलके वाली आम की अचार। इस अचार की रेसिपी हम अपने चैनल पे आप लोगों के साथ शेयर कर चुके हैं। जिन लोगों को देखना है आप जाकर देख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है ये अचार और साल भर से ज़्यादा चल जाता है। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मुझे भी अच्छा लगे और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और अगर आप बना रहे हैं तो कैसी बनी थी ज़रूर बताइएगा। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे रिक्वेस्ट है कि फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो बाय, राधे राधे।